Hi friends, welcome back to our channel khana pakana. तो यहाँ पर देखिए आज हमने बना लिए है मैगी का पिज़्ज़ा, जो कि दिखने में जितना क्रिस्पी और यमी दिख रहा है, टेस्ट में भी उतना ही अच्छा है। तो चलिए इसे झटपट बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो छोटे पैकेट मैगी के ले लिए हैं। ये सेवन रुपीज़ वाला एक पैकेट है, तो यहाँ पर दो पैकेट का ही आज हम बनाने वाले हैं, यानी कि सिर्फ एक मिनी पिज़्ज़ा बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो मैगी के पैकेट्स को ले लिए एक बाउल के अंदर। इसको हमने पैकेट में ही थोड़ा से तोड़कर ले लिए थे, क्योंकि यहाँ पर हमें मैगी अखे अखे नहीं लेना है। इस तरीके से मैं हाथ से थोड़ा इसे तोड़ रही हूँ, एकदम ज़्यादा पाउडर जैसा नहीं करना है जिससे कि इसका टेस्ट अच्छा ना आए। तो यहाँ पर जैसे हमने पूरे दोनों पैकेट ले लिए इसी के अंदर, इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई प्याज, ये सब डाल देते हैं। इसमें हम मैगी का मसाला ऐड कर देंगे। ये दोनों पैकेट का मसाला हम इसमें ऐड करना है। और इसे हम थोड़ा से नमक डालेंगे, एकदम थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि ऑलरेडी मैगी के मसाले में होता है। तो यहाँ पर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसे मिक्स करने के बाद में यहाँ पर हम चाट मसाला ऐड करेंगे। चाट मसाला बस एक पिंच के करीब ऐड करना है, ज़्यादा नहीं डालना है, बस इसका फ्लेवर बढ़ जाए बस उतना ही। यहाँ पर एक बाउल में हमने तीन चम्मच मैदे का आटा ले लिया। अगर आप कप का मेजरमेंट देखोगे तो हाफ कप लेना है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका अच्छा से गोल बना लेना है। एक साथ में पूरा पानी ना डालिए, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही इसका गोल बनाइएगा, जिससे कि ये बहुत ही परफेक्ट बने। इसके अंदर थोड़े भी लम्स नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैं जैसा थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका अच्छा से एक बैटर बना रही हूँ, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी बनाना है। तो ये देखिए परफेक्टली हमारा जो बैटर है वो अच्छे से रेडी हो गया। इसमें भी हम एक पिंच के करीब नमक ऐड करेंगे, क्योंकि नमक हम हमने मैगी में भी ऐड की है, तो ये बैटर में भी हम थोड़ा से नमक ऐड करेंगे। और ये जो हमने मैगी को अच्छे से मिक्स करके रखे हुए थे, इसमें थोड़ा से हम चिली पाउडर ऐड करेंगे, रेड चिली पाउडर। बस वन फोर टीस्पून ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि ऑलरेडी हमने हरी मिर्च डाल चुके हैं। इसमें हमने जो मैदे के आटे का गोल बनाकर रखे हुए वो इसमें ऐड कर देते हैं और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। एकदम पतला गोल होना चाहिए, जिससे कि हम मैगी में मिक्स करें तो ये परफेक्ट बने। तो ये देखिए, और इसे डालकर हम बस आधे मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। और उसके बाद में देखिए यहाँ पर पैन गर्म होने के लिए रख दिया। इसमें थोड़ा सा हमने तेल डाल दिए दिए दो से तीन चम्मच के करीब ही तेल डालना है। जब ये अच्छी तरीके से गर्म हो जाए, इसमें हमने जो बैटर बनाकर रखे हुए हैं मैगी का, वो इसमें ऐड कर देते परफेक्टली। आप जब इसमें ऐड करते तो गैस का फ्लेम लो रखिए और इसे अच्छी तरीके से फैला लीजिए। जैसा पिज़्ज़े का शेप होता है ना, राउंड शेप, उस तरीके का ही करना है।
आप इसे मैगी का ऑमलेट भी बोल सकते हैं या तो मैगी का पिज़्ज़ा भी बोल सकते हैं, लेकिन हम मैगी का पिज़्ज़ा बनाए क्योंकि हमने कटिंग उससे ऐसी की है और इसे ढक कर हम दो मिनट के लिए धीमे गैस पर पकने देते। यहाँ पर मैंने एकदम लो फ्लेम पर इसे प, प, बनाई हूँ जिससे कि अंदर से भी पक जाए, कच्चा ना रहे। तो यहाँ पर हम इसे टर्न कर लेते। तो देखिए कितने परफेक्टली अच्छे से टर्न हो गया और थोड़ा भी टूटा नहीं है। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, जब हम इसे बनाते हैं तो ये टूटना भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पर हमने जब इसे टर्न कर लिए थे तो इसमें थोड़ा सा तेल और ऐड कर देते, बस आधे चम्मच के करीब ही तेल डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसे ढक कर दो मिनट के लिए धीमे गैस पर पका लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं और ये जो Maggi Pizza ये अच्छे से रेडी हो गया। आप सुबह की ना भागदौड़ में नाश्ते के लिए इस तरीके से झटपट बना सकते हैं। आज मैगी का हमने कुछ डिफरेंट रेसिपी बताया ना आपको। मैगी तो हम हमेशा ही खाते हैं, मैगी के रोल भी खाते हैं, लेकिन आज हमने बनाए हैं मैगी का पिज़्ज़ा। तो हम इसको पिज़्ज़ा की जैसी कटिंग कर लेते हैं परफेक्टली। ये जैसा कि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है। देखिए मैं आपको एकदम करीब से दिखा दे रही हूँ कि कितना परफेक्टली रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसी तरीके से पूरी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दो पैकेट के अंदर हमारा एक पिज़्ज़ा रेडी हो गया। कितना यमी और टेस्टी, दिखने में जितना क्रिस्पी है खाने में भी उतना ही यमी बना हुआ है। तो यहाँ पर देखिए हम इसे सॉस के साथ में खाते हैं। आप भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए। Thank you, bye bye.